नमस्कार HSU में आपका स्वागत है कम से कम 30 मिनिट तक सहवास का आनंद उठा पाएंगे तो चलिए दोस्तों जानते हैं इस नुस्खे के बारे में दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा और खास बात की वीडियो को लाइक करना मत भूलना दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें जो सामगरित चाहिए और इस प्रकार है नमबर एक, चार चुहारे नमबर दो, भूने हुए चने नमबर तीन, एक गिलास दूद दोस्तों नुस्खा बनाने की विधी बताने से पहले मैं आपको इस नुस्खे से होने वाले फायदों के बारे में बता दू दोस्तों इस नुस्खे में इस्तिमाल होने वाली चीज़े जैसे भुने हुए चने, छोहारे और दूद ये तीनों चीज़े पुरुषों में यौन शक्ति को बढ़ाने में बहुत अधिक उप्योगी माने जाते हैं। लेकिन अगर इन तीनों चीज़ों को साथ में मिला लिये जाए, तो ये पुरुषों के सभी कम जोरियों को दूर करने में सक्षम है। जैसे ढ़ी लापन, वीडे की कमी, टाइमिंग का कम होना, इत्यादी, ये सभी बीमारिया इस नुस्खे को आज माने से ठीक हो जाती है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं इस नुस्खे को बनाने की विधि के बारे में। दोस्तों इस नुस्खे को बनाने की विधि बहुत ही आसान है। इसके लिए आप रात में खाना खाने के बाद चार चुहारे ले और उनको एक किलास दूध में उबाले। इसके बाद आप 30-40 भूने हुए चने यानि एक मुठी भर भूने हुए चने ले और इनको अची तरह से चबा-चबा कर खा जाए। इसके बाद आपको चार चुहारे जो आपने दूध में वाले थे उनको खा लेना है और बाद में बचा हुआ दूध हुपर से पी लेना है। दोस्तों ऐसा 15-20 दिनों तक लगातार करने से आपको जो ताकत मिलेगी ओ हमें आपको बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप खोद ही इसके फायदे पहले दिन से ही महसूस करेंगे। दोस्तों अगर आप पेज नुस्खे का सेवन करते हैं तो आप सिगरज तथा शराब से दूर रहे। यदि आप शराब और सिगरज का इस्तिमाल जारी रखेंगे तो ये नुस्खा पूरी तरह से कामियाब नहीं होगा। दोस्तों यदि आप लंबे समय से बीमार है और दवायों का सेवन करते हैं तो इस नुस्खे का सेवन अपने डॉक्टर से पूछ कर करें तो ही बहतर होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर पसंद आए तो इसे वीडियो को लाइट और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।